Hello students. <clears throat> We have studied Lamarckism and today we are going to study what Neo-Lamarckism is. तो लमार्किज्म के कुछ कॉन्सेप्ट्स जिनको कि सीवियरली क्रिटिसाइज किया गया वो इस प्रकार से हैं। देखिए, लमार्क ने ये कहा कि जिन ऑर्गन्स को एनिमल्स बार बार यूज़ करते हैं वो साइज़ में इंक्रीज़ होते जाते हैं। जैसे उन्होंने एक एग्ज़ाम्पल में बताया जिराफ के कि जिन जिराफ्स को स्मॉल हाइट पर या लेस हाइट पर फूड अवेलेबल था उनकी नेक छोटी रह गई, यानी नेक को बार बार स्ट्रेच नहीं किया तो उसका डिसयूज़ हुआ और इनकी ऑफस्प्रिंग्स छोटी पैदा हुई। ऐसे ही जिन जिराफ्स को ड्रायर कंडीशंस में रहना पड़ा या उनकी लिविंग कंडीशंस ऐसी थी कि उनको एक पर्टिकुलर हाइट पर लीव्स को ग्रैब करने के लिए, लीव्स लेने के लिए उनको अपनी नेक को स्ट्रेच करना पड़ता था, तो उनको बार-बार अपनी नेक यूज़ करनी पड़ती थी, जिसकी वजह से उनकी नेक लंबी हो गई। इन जिराफ्स की नेक लंबी थी और इसीलिए इनकी ऑफस्प्रिंग्स भी लंबी होती गई। तो इन्होंने ये कहा कि इनमें इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड ट्रेट्स हुआ। लेकिन बहुत बार ऐसा देखा गया है कि इवोल्यूशन में साइज़ इंक्रीज होने के ऑपोजिट साइज़ रिड्यूस हो जाता है। जैसे कि ट्रीज़, एंजियोस्पर्म्स के अंदर ट्रीज़, श्रब्स, हर्ब्स और ग्रासेस से पहले इवॉल्व हुए हैं और श्रब्स, हर्ब्स और ट्रीज और ग्रासेस बाद में इवॉल्व होने के बाद भी मच एडवांस्ड हैं ट्रीज से, किंतु उनका साइज कम होता है। अब लमार्क ने कहा कि नए ऑर्गन्स वहाँ डेवलप होते हैं जहाँ पर कि ऑर्गेनिजम्स को उनकी ज़रूरत होती है, आवश्यकता होती है। अगर ऐसा होता तो मैन जो कि बहुत लंबे समय से अपने विंग्स की डिज़ायर रखता है, उड़ने की इच्छा रखता है बर्ड्स की तरह, तो क्यों नहीं उसके विंग्स अभी तक डेवलप हुए। लमार्क का जो पॉस्टुलेट था जिसमें उन्होंने कहा कि एनिमल्स के ऊपर एनवायरनमेंट का इफ़ेक्ट होता है, असर होता है, वो कुछ एक्सटेंट तक सही है। ऑर्गेनिजम्स अपने एनवायरनमेंट के प्रति रिएक्ट करते हैं और उनके ऑर्गेनाइजेशन में कुछ टेम्प्रेरी चेंजेस आ जाते हैं। ये चेंजेस ऑफस्प्रिंग तक इनहेरिट नहीं होते।
इसी तरीके से लमार्क की थ्योरी में जो यूज़ और डिसयूज़ बताया गया था किसी भी ऑर्गन का कि यूज़ करें बार बार तो बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाता है और डिसयूज़ करें तो वो डिसअपियर हो जाता है, ऐसा नहीं पाया गया। और ये भी वो नहीं समझा पाए लमार्क कि किस प्रकार से ये चेंजेस ऑफस्प्रिंग्स में इनहेरिट होंगे। अब कई प्रकार के एक्सपेरिमेंट्स किए गए जिनसे कि इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स के कंसेप्ट को डिस्कार्ड किया जा सके। जैसे कि अगर पेरेंट्स ब्लाइंड हों या डेफ या लेम हों तो उनकी ऑफस्प्रिंग्स ब्लाइंड, डेफ या लेम नहीं होती। ऑगस्ट वीजमैन ने एक बहुत ही एक अच्छा एक्सपेरिमेंट किया जिसमें उन्होंने रैट्स की टेल्स को 80 जनरेशन्स तक काटा और हर बार जो ऑफस्प्रिंग्स पैदा हुई उनमें टेल पाई गई। एक रशियन फिजियोलॉजिस्ट थे पैवलोव, जिन्होंने माइस को ट्रेन किया कि वो बेल बजते ही फूड को लेने के लिए आ जाएं, लेकिन ऐसी ट्रेनिंग उनकी ऑफस्प्रिंग्स में नहीं देखी गई। वीजमैन का एक्सपेरिमेंट लमार्क की थ्योरी को एक सीरियस ब्लो था। उन्होंने एक मेल और एक फीमेल रैट की टेल्स काट दी और उनको मेट करने के लिए अलाउ किया, तो उन्होंने देखा कि जो ऑफस्प्रिंग थी उसकी उसकी पूंछ वो जो सिमिलर टू पेरेंट्स उसी प्रकार की लेंथ की उतनी ही लेंथ की पाई गई। इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट 22 जनरेशन तक किया, लेकिन स्टिल रैट्स की लॉन्ग टेल इन्होंने देखी। वीजमैन नाम के वर्कर थे, उन्होंने theory of continuity of germ plasm दी और साथ ही मेंडल्स ने जब लॉज ऑफ इनहेरिटेंस बनाए या दिए तो लमार्क की इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टर्स की जो थ्योरी थी उसको एक सीरियस ब्लो मिला। जर्म प्लाज्म की थ्योरी ये कहती है कि हर ऑर्गेनिज्म में दो प्रकार के दो प्रकार की सेल्स पाई जाती हैं। एक होती हैं जर्म सेल्स जो कि गोनाड्स में पाई जाती हैं और जिनके थ्रू हेरिडिटरी मटेरियल एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास ऑन किया जाता है। ऐसे ही दूसरी प्रकार की सेल्स होती हैं जिन्हें सोमैटिक सेल्स कहते हैं, जो कि बाकी के शरीर का निर्माण करती हैं और इनके थ्रू हेरिडिटरी मटेरियल एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन या ऑफस्प्रिंग्स में पास नहीं होता।
एनवायरनमेंट और किसी भी ऑर्गन का यूज़ या डिसयूज़ सोमैटिक सेल्स पर असर डालता है। इसका मतलब ये हुआ कि अक्वायर्ड कैरेक्टर्स केवल सोमैटिक सेल्स तक ही रेस्ट्रिक्टेड होते हैं, जर्म सेल्स तक उनका असर नहीं जाता। इसलिए ये कैरेक्टर्स इनहेरिट नहीं किए जा सकते जो कि सोमैटिक सेल्स में होते हैं। तो लमार्क की इवोल्यूशनरी थ्योरी जो थी इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टर्स की, वो एक गलत अजम्पशन है, गलत थ्योरी है। तो टी एच मॉर्गन और कोप नाम के वर्कर्स थे जिन्होंने Neo Lamarckism प्रपोज की। इन्होंने ये कहा कि जब अक्वायर्ड कैरेक्टर्स जर्म प्लाज्म के साथ इनकॉर्पोरेट हो जाते हैं, मिल जाते हैं, तब वो कैरेक्टर्स हेरिटेबल हो जाते हैं। साथ ही जनरेशन आफ्टर जनरेशन, जब कई सारी जनरेशन्स में ये हेरिटेबल कैरेक्टर्स इकट्ठे हो जाते हैं तो नई प्रजातियों का निर्माण होता है या नई स्पीशीज़ ओरिजिनेट होती हैं। लमार्किज्म की, Neo Lamarckism की थ्योरी के सपोर्ट में कई सारे एक्सपेरिमेंट्स किए गए। तो बॉनर ने ट्रांसप्लांटेशन एक्सपेरिमेंट्स किए नेटिव एनवायरनमेंट में, नेटिव मतलब जहाँ जंतु पाए जाते हैं वहाँ पर, और जहाँ वो नहीं पाए जाते, जो उनका नेचुरल प्लेस, लिविंग प्लेस नहीं है, उसे हम अननेचुरल एनवायरनमेंट कहेंगे, वहाँ पर दोनों जगह पर उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए, ट्रांसप्लांटेशन एक्सपेरिमेंट, और इन्होंने यह पाया कि जो चेंजेस आए थे, जो वेरिएशंस आए, वो फ्यूचर जनरेशन्स तक इनहेरिट हो गए। ऐसे ही अगर वाइट माइस को एक पर्टिकुलरली हाई टेम्परेचर पर बिटवीन 20 टू 30 डिग्री सेल्सियस पर अगर रियर किया गया, बड़ा किया गया वाइट माइस को, तो उनकी बॉडी, उनकी टेल और उनके हाइंड लिम्स लंबे हो गए। इस कैरेक्टर को दूसरी जनरेशन्स में, जो सक्सीडिंग जनरेशन्स थी, उनमें भी ऑब्जर्व किया गया, उनमें भी ट्रांसमिट, ट्रांसमिशन उनका देखा गया। ऐसे ही टावर नाम के एक वर्कर थे जिन्होंने पोटैटो बीटल्स को टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की एबनॉर्मल कंडीशंस पे एक्सपोज किया और उस समय एक्सपोज किया जब उनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डेवलप हो रहे थे। तो इन बीटल्स के ऑफस्प्रिंग्स कलर में वेरिएशन दिखाते हैं और ये कलर वेरिएशंस दूसरी इनकी जो फ्यूचर जनरेशन्स थी, फर्दर जनरेशन्स थी, उनमें भी ऑब्जर्व किए गए।
ब्राउन स्क्वाड ने कुछ डिजीजेस जैसे कि एक्सोफ्थैल्मिया, हीमेटोमा और ड्राई गैंग्रीन के लिए कहा कि ये अगर ब्रेन की रेस्टिफॉर्म बॉडी में अगर इंजरी हो जाए तो ये डिजीजेस ऑफस्प्रिंग्स पर भी या ऑफस्प्रिंग्स तक भी इनहेरिट की जा सकती हैं। मैकडोगल ने रैट्स को एक पानी के टैंक में कई सारे बचने के रास्तों, मतलब एस्केप रूट्स जिन्हें कहते हैं, उनसे बचने के तरीके सिखाए। उन्होंने उनको ट्रेन किया इसके लिए और उन्होंने देखा कि जैसे जैसे कई सारी जनरेशन्स में वो ये ट्रेनिंग देते गए तो उन्होंने देखा कि आफ्टर मैनी जनरेशन्स जो एरर्स की जा रही थी रैट से बचने के लिए वो कम होती गई। सॉरी। अब अगर किसी इंडिविजुअल को या ऑर्गेनिज्म को एक्सरेज या कॉल्चिसिन या मस्टर्ड गैस जो कि म्यूटेजेंस हैं इनके लिए इनसे एक्सपोज किया गया तो उनमें क्रोमोसोम स्ट्रक्चर में चेंजेस देखे गए जिन्हें क्रोमोसोम या क्रोमोसोमल एबरेशंस कहा जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि Neo Lamarckism ने ये प्रूव कर दिया कि जर्म सेल्स एनवायरमेंटल चेंजेस से इन्फ्लुएंस होती हैं। जर्म सेल्स अक्वायर्ड या सोमैटिक वेरिएशंस को दूसरी जनरेशन्स तक ले जाती हैं, जो कि हैरिसन्स के एक्सपेरिमेंट ने प्रूव किया। हेजलप हैरिसन नाम के वर्कर थे जिन्होंने एक मॉथ के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। पेल वैरायटी ऑफ मॉथ थी जिसे सिलोनिया बिलुनेरिया कहते हैं। जब इनको मैंगनीज कोटेड फूड दिया गया तो एक कलरफुल वैरायटी, एक कलर्ड वैरायटी बनी मॉथ की। ये कलर्ड वैरायटी को जब ब्रीड कराया गया तो इनके ऑफस्प्रिंग्स भी सेम कलर की थी। इसका मतलब उनके जीनोटाइप और फिनोटाइप ऑफस्प्रिंग्स के जो थे उनमें सब में ये चेंजेस देखे गए। ऐसे ही Neo Lamarckism ने ये प्रूव कर दिया कि जर्म सेल्स एनवायरमेंटल फैक्टर से डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड होती हैं, जो कि टावर का एक्सपेरिमेंट कहलाता है। टावर ने ये एक्सपेरिमेंट पोटैटो बीटल्स पर किया था जिनको एबनॉर्मल टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी कंडीशंस में एक्सपोज किया गया। इस हीट ट्रीटमेंट से न केवल बीटल्स के सोमैटिक चेंज में सोमैटिक चेंजेस आए, लेकिन उनकी ऑफस्प्रिंग्स में भी मार्क्ड कलर चेंजेस देखे गए, जो कि दूसरी जनरेशन, उनकी जो नेक्स्ट जनरेशन थी उनमें भी ये कलर चेंजेस ऑब्जर्व किए गए। तो इसका मतलब जर्म सेल्स एनवायरमेंटल फैक्टर्स से इन्फ्लुएंस होती हैं। तो these are the main postulates of Neo Lamarckism, that is germ cells are influenced by environmental changes. Germ cells may carry acquired or somatic variations to the offspring, and germ cells may be affected directly by environmental factors. So this is all about Neo Lamarckism. So you people keep reading, keep studying, keep watching. Thank you.